नमस्कार, आप देख रहे हैं बिहार झारखंड का सबसे बड़ा यूट्यूब चैनल LiveCities और मैं हूं आपके साथ साहेब अली। लोकसभा चुनाव खत्म हो गए, नतीजे आ गए और इसमें महागठबंधन को बड़ी हार का सामना करना पड़ा। लेकिन इस बीच सवाल पैदा हो रहा है कि क्या हार के बाद लालू प्रसाद यादव की ज़रूरत किसी को नहीं रही? क्या लालू प्रसाद यादव को सभी महागठबंधन के बड़े चेहरे भूल चुके हैं? हम ये सवाल इसलिए पूछ रहे हैं क्योंकि चुनाव में हार के बाद समीक्षा बैठकों का दौर चल रहा है, लेकिन इस बीच महागठबंधन के लिए जितनी रेस मची थी टिकट लेने के दौरान, उसके बाद अब जब हार हो गई है तो महागठबंधन का कोई भी बड़ा चेहरा लालू प्रसाद यादव से मुलाकात करने के लिए नहीं पहुंचा है। अगर ऐसा होता कि वक्त नहीं मिला हो तो एक अलग सी बात होती, लेकिन बीच में एक शनिवार आ चुका है और इस शनिवार को भी कोई भी नेता उनसे मुलाकात करने के लिए नहीं पहुंचा, जो कि महागठबंधन में लोकसभा चुनाव के दौरान चक्कर लगा रहा था रांची के RIMS अस्पताल में। आपको याद होगा कि RIMS अस्पताल में दरबार सजता था, चाहे वो हिंदुस्तानी आवाम मोर्चा के मुखिया Jitan Ram Manjhi हो, एक बार नहीं दो बार नहीं, हमको लग रहा है कि कई बार वो मुलाकात करने के लिए पहुंचे थे लालू प्रसाद यादव से। वी I P के मुखिया son of Mallah Mukesh Sahani भी उनसे मुलाकात करने के लिए पहुंचे थे जब टिकट पर बातचीत चल रही थी। इसके साथ ही साथ कांग्रेस के भी बड़े नेता उनसे मुलाकात करने के लिए पहुंचते थे, लेकिन हारने के बाद सब नदारद। अगर हम बात कर ले Shatrughan Sinha की, जो है अभी हाल ही में कांग्रेस में शामिल हुए और पटना साहिब लोकसभा सीट से चुनाव लड़े और हार गए रविशंकर प्रसाद के मुकाबले में, वो भी लालू प्रसाद यादव से मुलाकात करने के लिए पहुंचे थे। खुद को बड़ा हितैषी भी बताते हैं लालू फैमिली का, और वो भी पता नहीं कहाँ नदारद है, उनका भी पता नहीं है। तो कुल मिलाकर के ये सवाल उठ रहा है कि क्या अब Lalu Yadav के पॉलिटिकल ज्ञान की ज़रूरत समीक्षा के दौरान नहीं है क्या किसी को? मीसा भारती हालांकि मुलाकात करने के लिए पहुंची, वो परिवार के सदस्य हैं, उनकी बड़ी बेटी हैं, उनकी बात छोड़ दें तो कोई भी उनसे मुलाकात करने के लिए नहीं पहुंचा। रघुवंश प्रसाद सिंह काफ़ी करीबी नेता हैं, काफ़ी बेचैन भी दिख रहे हैं इस वक्त, तिलमिलाए हुए नजर आते हैं जब वो मीडिया से बातचीत करते हैं तो, और वो भी मुलाकात करने के लिए लालू प्रसाद यादव से नहीं पहुंचे। तो कुल मिलाकर के राजद के खेमे में, महागठबंधन के खेमे में समीक्षा का दौर जारी है। एक दूसरे के ऊपर छींटाकशी की जा रही है। कभी हिंदुस्तानी आवाम मोर्चा की तरफ से राजद पे निशाना साधा जाता है तो कभी राजद के विधायक ही Tejashwi Yadav का इस्तीफा मांगते दिखाई देते हैं। लेकिन इन सब के बीच लालू प्रसाद यादव के बारे में जो अपडेट है कि उनकी सेहत ठीक नहीं है। चुनाव में हार के बाद पॉलिटिकल कोऑर्डिनेशन सही से नहीं बैठ पाने की वजह से महागठबंधन में जो बातें सामने आई कि हार का सामना करना पड़ा, इन्हीं सब बातों को लेकर के लालू प्रसाद यादव काफ़ी चिंतित हैं। पिछले दिनों रांची के RIMS अस्पताल में डॉक्टर डी के झा जो उनका इलाज कर रहे हैं, उन्होंने भी ये कहा था कि वो काफ़ी चिंतित दिख रहे हैं, स्ट्रेस में हैं, खाना पीना सही से नहीं खा रहे हैं, उनकी सेहत सही नहीं है, लगातार डॉक्टरों के मॉनिटरिंग में है वो और उनकी सेहत पर ध्यान दिया जा रहा है। लेकिन सवाल ये उठता है कि क्या जब टिकट लेने की बात थी तो जिस तरह से महागठबंधन के तमाम नेता रांची के RIMS अस्पताल के पेइंग वार्ड के बाहर नजर आते थे, मीडिया के कैमरों में सुर्खियां बटोरते थे, तो क्या अब हार के बाद लालू प्रसाद यादव की ज़रूरत किसी को नहीं रही? क्या पार्टी के नेताओं को ऐसा नहीं लगता कि इस दुख की घड़ी में, दुख की घड़ी हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि राजद एक बड़ा चेहरा है खास करके बिहार में, और उसका सुपड़ा साफ यानी कि शून्य पर आउट हो जाना, एक भी सीट लोकसभा चुनाव में नहीं आना, ये पार्टी के मुखिया, पार्टी के सुप्रीमो के लिए काफ़ी बड़ी और महत्वपूर्ण बात है। तो इस स्ट्रेस की घड़ी में क्या उनको सांत्वना देने के लिए, उनका हालचाल जानने के लिए किसी को नहीं पहुंचना चाहिए? ये सवाल लगातार बना हुआ है। हालांकि आने वाले शनिवार को देखना होगा कि महागठबंधन के कौन से बड़े चेहरे उनसे मुलाकात करने के लिए जाते हैं, या फिर इस शनिवार को भी समीक्षा बैठकों की आड़ में लालू प्रसाद यादव से मुलाकात करने कोई नहीं जाता है। आप LiveCities के साथ बने रहिए, हम आपको बिहार समेत देश दुनिया की तमाम खबरों से लगातार अपडेट रख रहे हैं। अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, Facebook पेज को लाइक नहीं किया है, तो बिना देरी किए कर लें और विस्तार से खबरों को पढ़ने के लिए LiveCities डॉट इन पर जाएँ। धन्यवाद।